नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। टॉपिक है UEFA champions league पुरस्कार। रियल मैड्रिड के स्ट्राइकर करीम बेंजेमा को UEFA player of the year नामित किया गया और इस क्लब को रिकॉर्ड चौदहवीं बार champions league खिताब जिताने वाले कार्लो एंसेलोटी को सर्वश्रेष्ठ कोच का पुरस्कार मिला है। इसी के साथ एंसेलोटी चार बार यूरोप की सबसे प्रतिष्ठित क्लब ट्रॉफी जीतने वाले पहले कोच बन गए। बार्सिलोना की एलेक्सिया पुटेलस ने इंग्लैंड की बेथ मीड और जर्मनी की लीना ओबरडोर्फ को हराकर वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी का पुरस्कार जीता। इसी के साथ इंग्लैंड की सरीना विगमैन ने यूईएफए महिला यूरो 2022 में जीत के बाद यूईएफए महिला कोच ऑफ द ईयर का पुरस्कार जीता है। गौरतलब है कि प्रत्येक नए सीजन की शुरुआत में यूईएफए अपने पुरुष और महिला क्लब प्रतियोगिताओं के पिछले संस्करणों से सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी और कोच के प्रदर्शन को देखते हुए एक वार्षिक पुरस्कार समारोह का आयोजन करता है। यूईएफए की स्थापना 15 जून उन्नीस सौ चौवन को बासले में हुई थी और इसका मुख्यालय न्योन, स्विट्जरलैंड में स्थित है।